नमस्ते, आज मैं एक बुक आपको बताना चाहता हूँ जो जिसका नाम है S Chand forensic medicine and toxicology. और इस बुक की क्या खासियत है, और ये मेरे को एक मेरे दोस्त ने प्रीफर की थी बुक को, और इससे इसको पढ़ने के बाद मैंने काफ़ी मतलब फॉरेंसिक सब्जेक्ट में काफ़ी कमांड आ गई और काफ़ी मैं स्ट्रांगली मैं इजीली कोई भी चीज़ को समझ पाता हूँ। वही सेम बुक मैंने GAUTAM BISWAS जो थी ये वाली, ये ये मैंने पढ़ी थी गौतम गौतम, पर यार इसमें ऐसा था कि काफ़ी लेंदी है और थोड़ा सा इंटरेस्ट कम आता है। बट यार ये वाली बुक पढ़ी मैंने S.CHAND, तो काफ़ी मुझे इंटरेस्टेड लगा और मेरे को पढ़ने में मज़ा आया। तो दोस्तों इसमें ऐसा क्या है, मतलब जैसे इसमें एक मैं बात करूँगा ना मोस्ट जैसे बात करें तो इसका जो पहले देखो मैं आपको कंटेंट बता देता हूँ। तो इसको normally forensic medicine and forensic toxic, ये जो पॉइजन वाला पार्ट है पूरा टॉक्सिकल टॉक्सिकोलॉजी यहाँ पे दे दिया है और यहाँ पे पूरा वो दे दिया, ये इसका कंटेंट है। तो बिना टाइम वेस्ट किए आगे बढ़ेंगे दोस्तों। तो इसमें ऐसी चीज़ है कि एक ये कोई भी जैसे ये लेसन शुरू किया, कोई भी जैसे मैं कहता हूँ कि ये फर्स्ट लेसन है कि लीगल प्रोसीजर जो, तो इसमें आप नहीं मानोगे तो ये जो ये जैसे कोई भी पढ़ रहे हैं अपने, तो ये जो इम्पोर्टेंट पार्ट है इन्होंने ऑलरेडी अंडरलाइन करके दे दी है। और उसके साथ साथ में जो इसके बाद में इन्होंने बताया क्या किया, इन्होंने हर किसी के पीछे है ना शॉर्ट नोट बताए गए अपने। ये, ये जैसे कि ये पढ़ा रहा है, ये, ये टॉपिक दिया है, तो इसके पीछे इस, इसका शॉर्ट नोट दिया गया है यहाँ पे। अब देखो ये देखो ये शॉर्ट नोट आ गया, समन का जो शॉर्ट नोट है। वैसे इन्होंने शॉर्ट नोट बताते गए और टेबुलेट फॉर्म में बताया, काफ़ी ट्रिकी वे में इन्होंने बताया। निमोनिक की जहाँ जरूरत हो उन्होंने निमोनिक यूज़ की गई है। और काफ़ी मतलब हर चीज़ में, जैसे ये लेसन है एज का, तो एज में देखो यहाँ पे इन्होंने टेबुलेट फॉर्म में पूरा एक थियरी तो बताई बताई है, पर साथ में इन्होंने टेबल भी बता दिया है। जैसे आप देखो ये टेबल कितना ईजिली मतलब हर एक बोन को यहाँ पे एक, एक पैटर्न में एक सीक्वेंस में इन्होंने बताया है, ठीक है। तो दोस्तों ये देखो आप कि इन्होंने कैसे मतलब ये किया है कि आप देखो कि ये किस तरीके से इन्होंने ये डायग्राम है, तो ये वाला पार्ट का कब मतलब डेवलपमेंट कौन से एज में होता है, कौन से मंथ में होता है, इन्होंने क्लियरली यहाँ पे इस वीडियो में मतलब इस बुक में दर्शाया है। देखो आप देखिए कि कितना मतलब एक परफेक्ट पैटर्न दिए इन्होंने। देखो यहाँ पे भी टेबल बना दिया, यहाँ पे भी टेबल, मतलब टेबल ही टेबल दे दिया, मतलब हर चीज़ का मतलब देखो मतलब निकाला है, क्योंकि बच्चे को यार पढ़ने की जरूरत ही नहीं है इतना डिटेल। ये देखो ये कोरो ये जो प्रोसेस है, देखो एक्रोमियन प्रोसेस ये स्कैपुला का, तो इसका फ्यूजन चौदह से पंद्रह साल, मतलब ये एकदम डायग्रामेटिक में बच्चों को थियरी पढ़ने से कंफ्यूज ही नहीं होना चाहिए। हर कलरिंग डायग्राम दिए गए, इसमें आप देखोगे तो ब्लैक एंड वाइट है, पूरा ब्लैक एंड वाइट है। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ ये बुक ख़राब है, ये बुक बेस्ट है यार, पर ये यार एग्ज़ाम के पर्पज से या फिर स्पीड में पढ़ने के लिए या एकदम इजी वे में किसी किसी को क्या है टफ लैंग्वेज नहीं पढ़ पाता है कोई बच्चा मोस्टली, तो ये एकदम सिंपल लैंग्वेज में दी गई है। इसकी लैंग्वेज आप पढ़ोगे ना काफ़ी ईजी लैंग्वेज है, मतलब कि ईजीली अंडरस्टेबल है और ज़्यादा कन्फ्यूजन नहीं है इसमें। तो वैसे ही वापस देखो ये देखो ये मैंडिबल का जो आप appearance of mandible in different phase of life, तो ये मैंडिबल जो मतलब एकदम डायग्राम कलरिंग डायग्राम बताया गया है, इससे क्या है थोड़ा इंटरेस्ट आता है। तो जैसे ये टेबल आ गया, ये चीज़ बहुत एक इन्होंने अच्छी बताई है। तो दोस्तों यही एक खासियत है इस बुक की, इसलिए मुझे मेरे दोस्त को मैं धन्यवाद कहना चाहता हूँ कि ये मुझे बुक इन्होंने प्रीफर की। आप देखो एक ये ये जैसे फ्रेश वाटर ड्रोनिंग का कितना अच्छा मतलब ये जहाँ पे अपने एग्ज़ाम के पैटर्न पे ही पूरा बताया गया कि कैसे अपने को ये पूरा पैथोलॉजी जो पैथोफिजियोलॉजी है फ्रेश वाटर ड्रोनिंग की, तो एक डायग्रामेटिक फॉर्म में बताया गया। तो जो और ये शॉर्ट नोट भी दे दिया है, तो व्यक्ति का एक शॉर्ट नोट के एग्ज़ाम की तरह प्रिपेयर कर पाएगा और ये भी कर पाएगा। देखो पूरी एग्ज़ाम के बेस पे है ये एग्ज़ाम आराम से पास हो सकते हैं अच्छे नंबरों से, अगर ये बुक अगर S.CHAND जो है, ये जो कोई भी स्टूडेंट जो पढ़ रहा है, तो वही बात है दोस्तों। तो मैं यही प्रीफर करूँगा कि ये, और एक मैं दो तीन चीज़ें और एक बताऊँगा कि ये देखो साइज़ छोटी है, कितना अच्छा है ये यार, थोड़ा ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा, कंटेंट ज़्यादा है और एकदम ईजी लैंग्वेज है, ठीक है। साइज़ छोटी ईजी लैंग्वेज है, टाइम कम होगा, दूसरा टाइम हम कहीं और दे पाएंगे, एमसीक्यू सॉल्व करने में दे पाएंगे उतना टाइम, ठीक है। और लेस टाइम हो गया, और बाद में टेबल टेबुलेट फॉर्म में दिया है, हर चीज़ टेबुलेट फॉर्म में नहीं दी, थियोरेटिकल फॉर्म में दी है। और दोस्तों एक मैं इसके जो ये जो आप आगे बढ़ोगे ना, इसके जो लास्ट में एक इतनी बढ़िया चीज़ बताई है, मैं विश्वास नहीं करूँ कि आप मतलब ये इतनी बढ़िया चीज़ कैसे दे दी इन्होंने। मैं खुद यार सोचता रह गया यार ये क्या आ गया। जैसे अपने को, अपने कोई भी लेसन ख़त्म हो गया, ये पूरा पूरा मतलब फॉरेंसिक जो सब्जेक्ट है पूरा कंप्लीट हो गया, फिर इन्होंने क्या किया कि एक डायग्राम्स देखो, ये स्पेसिमेंट्स कितने बढ़िया बताए इन्हें, वेपन्स का जो लेबल अपने स्पॉटिंग्स होती है ना प्रैक्टिकल एग्जाम में, जैसे कि इन्होंने पूरी की पूरी एक ही जगह पे दे दी है कि व्यक्ति कंफ्यूज कहीं और प्रैक्टिकल का भी सामान इधर ही मिल गया है, कोई और बुक लाने की जरूरत ही नहीं है। देख सकते हो आप ये, ये देखो ये पूरा प्रैक्टिकल का पूरे, अब प्रैक्टिकल के अंदर ये स्लाइड्स होती है जो वो भी दे दिया पूरा पूरा, जो मतलब प्रैक्टिकल का भी पूरा इधर ही आ गया अपने को। और उसके साथ साथ में प्रैक्टिकल के मटेरियल के साथ साथ में स्पेसिमेन के साथ साथ में दोस्तों आप नहीं मानो इन्होंने ऐसी तरीके से ये आगे बढ़े अपने, तो इन्होंने ये देखो बोन्स पे आ गए, तो बोन पे भी मतलब इन्होंने क्या क्या चीज़ का फाइंडिंग होती है एकदम फोटोग्राफिक बेस पे। देखो ये वापस आ गया अपना मैंडिबल वाला, एक बार रिवीजन के लिए देखो स्टेनम वाला वापस आ गया, तो ये एक रिवीजन है। इन्होंने फिर बाद में इन्होंने जो इंजरी एग्जामिनेशन रिपोर्ट है ये भी इन्होंने प्रैक्टिकल बेसिस पे इन्होंने ये भी बता दिया। तो दोस्तों ये भी एक अच्छी चीज़ है इस बुक पे। और एक और मैं आपको बताऊँ, वाइवा जो होता है ना, ग्रैंड वाइवा, ग्रैंड वाइवा भी देखो एज एस्टिमेशन रिपोर्ट आ गया, ये मतलब क्या चाहिए। और एज एस्टिमेशन देख के बोन को देख के मतलब इन्होंने पूरा प्रैक्टिकल का काम भी एक ही बुक में कर दिया, थियरी का काम भी एक भी बुक में कर दिया, तो एक ही book is enough, that is S.CHAND। दोस्तों इसमें मतलब ऐसा एक चीज़ और बताऊंगा, वाइवा जो पार्ट है, अब देखो ये वाइवा है, इसमें वाइवा में बच्चे को क्या पढ़ना है, रेडियोलॉजी वाइवा के देखो ग्रैंड वाइवा में क्या क्या क्वेश्चंस पढ़ने हैं। जैसे मैं आपको देखो, ये देखो आपको मैं ट्रिक जैसे बात कर रहा था ना, what are various type of inquest, ठीक है, निमोनिक दे दिया। देखो प्राइम मिनिस्टर, चीफ मिनिस्टर, ठीक है, जो जैसे कितना मतलब police inquest, magistrate inquest, coroners inquest, coroners inquest, medical examination system, examiner, medical examiner system. मतलब देखो ये देखो यहाँ पे फिर से आ गया, in which case of magistrate inquest is conducted, तो थ्री डीज। देखो यार हर चीज़ यार और क्या चाहिए, मतलब हर चीज़ तुमको देखो डो, ये पूरा पूरा ट्रिक ट्रिक ही, डोरी डेथ, डेथ और एक डिगिंग, डिगिंग आउट, ठीक है, डिगिंग, तो यही चीज़ है। मतलब आप देखो ऐसे कैसे आप और क्या चाहिए यार, एकदम वाइवा का भी अपने पास आ गया मटेरियल। देखो आगे वाइवा भी होगी, देखो हर चीज़ को टेबुलेट फॉर्म में बता दिया। किसी किसी को यार क्या है यार मेडिकल लैंग्वेज इतनी टफ है, नॉर्मली यार याद भी नहीं होती है, तो ट्रिक को याद करने के लिए भी ट्रिक बनानी पड़ती है। ऐसी कंडीशन में क्या करेगा व्यक्ति, पर इन्होंने बताया गया है। तो एक अच्छी चीज़ है, थोड़ा अपना काम आसान हो जाएगा, टाइम कम यूज़ होगा, कम कंज्यूम होगा और चीज़ें अच्छी से याद रहेगी। देखो grand viva in forensic toxicology, अब ये वो तो इतनी देर फॉरेंसिक मेडिसिन का ग्रैंड वाइवा बताया था, इन्होंने इसका बता दिया। फिर लास्ट में देखो दोस्तों एक ऐसी चीज़ बताई है जो धाराएं हैं, जो I P C, C R P C, I E A, ये सारे के सारे इन्होंने एक ही जगह पे बता दिए। थोड़े से यार अपडेट करने की ज़रूरत है इनको, क्योंकि कुछ कुछ इन्होंने शायद नई एडिशन में इन्होंने अपडेट ले आए होंगे, कुछ कुछ धाराएं इन्होंने मिस कर दी है यहाँ पे। पर मोस्टली यार एक धाराएँ तो है, कभी यार एक अपने बुक खोल के धाराएँ तो देख सकते हैं क्या है उसके सेक्शन से, I P C section देखो, सी आर पी सी दे दी, टोटल टोटल चार सौ सोलह होती है, उसमें से इतनी दे दी है इन्होंने जो इंपॉर्टेंट है, ठीक है दोस्तों। वैसे वैसे आईपीसी देख लो, देखो टोटल पाँच सौ ग्यारह होती है, जिसमें इन्होंने थर्टी फोर, फोर्टी फोर, मतलब जितनी इंपॉर्टेंट है उतनी है, थोड़ी बहुत मैंने अपनी पर्सनल ऐड कर दी है, जरूरत है वहाँ इसलिए। तो देखो यार ये देखो हर चीज़ को मतलब सिंपल लैंग्वेज में बताया है। और ये देखो पूरी आईपीसी चल रही है, देखो तीन सौ पच्चीस, तीन सौ, ये मतलब आगे गए तीन सौ, थ्री थर्टी सेवन, ऐसे नीचे नीचे आते गए आते गए आते गए, पाँच सौ दस पे आ गए। और देखो यहाँ ई ए इंडियन एविडेंस एक्ट आ गया। और ये थोड़ी मैंने क्रिमिनल क्रिमिनल एबोर्शन ये मैंने पर्सनल ऐड की है, चलो वो तो सेकेंडरी मैटर है, बाकी इन्होंने इतना से चीज़ दे दिया यार, मैं वास्तव में यार शौक हो गया। और लास्ट में ये सब हो जाने के बाद दोस्तों अब आता है सैम्पल पेपर्स। किसी किसी को पेपर सॉल्व करने का मन हो, कोई इंटरेस्टेड हो कि यार पेपर क्या आएगा देखो, तो इन्होंने कुछ कुछ पेपर्स भी दे दिए, तीन घंटे में क्या सॉल्व करना है। और लास्ट में ये अपना वही इंडेक्स वापस से ये स्पेलिंग ढूंढो। पर दोस्तों यार वास्तव में यार ये बुक जो है मज़ा आ गया भाई दोस्तों, मज़ा मतलब कि एकदम शॉर्ट फॉर्म में है और कम टाइम कंज्यूम है, इसलिए thank you my friend for this book forensic medicine toxicology S Chand, thank you.